मैंने पिछली बार जो हस्बैंड के लिए नाश्ता बनाया था वो उनको इतना पसंद आया था कि आज तो वो अपने दोस्त को भी ले आए थे साथ में इसे एंजॉय करने के लिए। आज मैं इसे थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाऊंगी और साथ ही साथ जो चटनी की रेसिपी है उसे भी मैं थोड़ा डिटेल में शेयर करूंगी, क्योंकि पिछली बार आप सबके काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि दीदी चटनी की जो रेसिपी है उसे आप थोड़ा डिटेल में बताइएगा। तो बिना तेल का ही बनकर तैयार होगा, लेकिन आज मैं इसे कुछ अलग तरीके से बनाऊँगी, मतलब बहुत ही शॉर्टकट में बनाऊँगी और इतना ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है कि आप इसे भरपेट आराम से खा सकते हो अगर आप डाइट पर हो तो। इसके लिए मैंने यहाँ पर 1 कप सूजी ले ली है। ये नॉर्मल सूजी है जो हलवा वगैरह बनाते हैं हम, और इसी के साथ मैंने रात को थोड़ी सी दही जमा कर रख दी थी तो वही ले लिया है। इस नाश्ते में ना एकदम फ्रेश दही का ही यूज़ कीजिएगा, नहीं तो नाश्ते में ना थोड़ी सी स्मेल आती है दही वगैरह की। तो वैसे तो आप खट्टा दही भी ले सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा खट्टा नहीं है, हल्का नॉर्मल सा ही है। और इसी के साथ मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक में ना थोड़ी सी हल्दी गिर गई थी, जिसकी वजह से नमक आपको येलो येलो दिख रही होगी। अब मैंने दही में ही सूजी को अच्छे से मिक्स कर दिया है, कोई पानी वगैरह नहीं डाला है। तो इसी तरह से ना इसको दही में ही मिक्स करेंगे और दही की कमी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए यहाँ पर, आप थोड़ा ज़्यादा से ही दही डालिएगा। तो मैंने बैटर को अभी रख दिया है 7-8 मिनट के लिए, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा उसे फूलने में। और सुबह ना मैंने थोड़े से ये आलू उबाल कर रखे थे सब्ज़ी बनाने के लिए, लेकिन अचानक से ही हस्बैंड बोलने लगे कि मेरा दोस्त आ रहा है तो तुम वही वाला ब्रेकफास्ट बना दो जो उस दिन बनाया था। तो मैंने सोचा चलो ठीक है, कुछ अच्छी तरीके से बना लिया जाए। और आज ना मैं भी थोड़ा हेल्दी डाइट पर थी, तो मैंने सोचा मैं भी खा लूँगी इसी नाश्ते को, तो मैं भरपूर बना रही हूँ यहाँ पर। अब मैंने आलू को छील लिया है और इसमें थोड़े बेसिक से मसाले डाल रही हूँ, जिसमें है coriander powder, red chilli powder, स्वाद अनुसार नमक, और साथ ही साथ डाल दिया मैंने प्याज चॉप की गई और थोड़ी सी हरी मिर्च और धनिया डाल दिया है। आप इसमें कोई भी अपना फेवरेट मसाला डाल सकते हो जो भी आप खाना पसंद करते हैं। मतलब जैसे हम नॉर्मली आलू की चोखा, आलू का फीलिंग बनाते हैं ना, सेम वैसे ही मैंने इसको बनाकर रख लिया है। अब इधर एक बड़ी सी कढ़ाई रख दी है मैंने और इसमें डाल दिया है बर्तन वाला स्टैंड। आपके पास अगर इडली स्टैंड है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन एकदम सिंपल वे में यहाँ पर मैं बेसिक तरीके से आपको नाश्ता बनाना बता रही हूँ। इसमें मैंने तकरीबन 1.5 गिलास के बराबर पानी डाला है और ऊपर से डाल दिया है हाफ लेमन। इससे ना किनारी नहीं बनती है पानी की और जो बर्तन है वो भी एकदम क्लीन रहता है। तो चलिए पानी को थोड़ा सा हीट होने देते हैं, जब तक कि हल्का सा गर्म होगा तब तक मैं यहाँ चटनी बना लेती हूँ। तो चटनी का जो सामान है ना, पिछली बार भी मैंने आप सबके साथ डिटेल में शेयर किया था, लेकिन जो शॉर्ट वीडियो रहती है ना, शॉर्ट वीडियो के व्यूवर्स मेरी लॉन्ग वीडियो शायद नहीं देखते हैं, इसी वजह से उन्हें रेसिपी नहीं मिल पाती है। तो ये जो चटनी है ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनती है, जैसे साउथ इंडियन हम चटनी खाते हैं उससे भी कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट और एकदम हेल्दी रहती है ये चटनी। तो मैंने इसके लिए लिया है नारियल, हरी मिर्च, थोड़ा सा लहसुन और एक प्याज ले लिया है, एक टमाटर ले लिया है। टमाटर ऑप्शनल है, डालिएगा अगर आप खाते हैं तो, नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हो।
और रेडनेस के लिए मैंने काश्मीरी लाल मिर्च डाली है, थोड़ी सी चीनी डाली है इसमें हाफ टी स्पून के बराबर, और साथ ही साथ नमक डाली है। बाकी सारी चीज़ें मैंने स्क्रीन पर मेंशन कर दी हैं, आप वीडियो को रोक कर ध्यान से पढ़ लीजिएगा। सारी चीज़ें ये डालेंगे ना तो चटनी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी और एकदम फाइन पीसना है इसको, बिल्कुल बारीक करके। और आप देख सकते हो चटनी का टेक्सचर कितना ज़्यादा मज़ेदार है। वैसे तो आप इसे तड़का लगा कर भी खा सकते हैं, लेकिन इसे हम बिना तड़के से ही खाएंगे ना तो और स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए अभी चटनी को रखते हैं साइड में और नाश्ता बनाने की तैयारी करते हैं। तो मैंने यहाँ पर केक टिन में डाल दिया है थोड़ा सा ऑलिव ऑयल, रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ और इसको अच्छे से ग्रेस कर देंगे। कोई भी बर्तन वगैरह आप इसे ले सकते हैं इस तरह से। और इधर जो बैटर है वो भी अच्छे से फूल गया है सूजी का। अभी ये बहुत ज़्यादा थिक हो गया है क्योंकि जो सूजी है वो फूल कर एकदम टाइट हो जाती है। तो मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल रही हूँ। यहाँ पर आप ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा एक बार में, कई बार जो बैटर है वो ज़्यादा पतला हो जाता है। तो जब तक जो पानी हम डाल रहे हैं वो अच्छे से मिक्स ना हो जाए तब तक आप इसमें दोबारा पानी मत डालिएगा। तो देखिए बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डाल रही हूँ मैं इसमें और अच्छे से यहाँ पर हमें एक स्मूथ सा और एक मतलब ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना है, हल्का गाढ़ा ही रखना है बैटर को। जैसे हम केक का बैटर बनाते हैं ना उससे भी थिक रखना है, क्योंकि जितना ज़्यादा थिक रखोगे आप बैटर को, जो नाश्ता है वो उतना ज़्यादा स्पॉन्जी बनेगा और टूटेगा भी नहीं। तो चलिए बैटर हमारा यहाँ पर पूरी तरह से तैयार हो चुका है। तो अब मैंने ले लिया है यहाँ पर ग्रीन वाला इनो। अगर आपके पास इनो नहीं है ना तो आप यहाँ पर बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर का यूज़ कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा। ऊपर से मैंने लेमन डाल दिया है, इससे ना ये जल्दी एक्टिवेट हो जाएगा। और अच्छे से एक ही डायरेक्शन में हम इसे मिक्स करेंगे। अगर आप इसे अलग अलग डायरेक्शन में चलाएंगे तो इसके अंदर जो भी एयर बन रही है ना इस टाइम पर वो निकल जाएगी और नाश्ता उतना ज़्यादा स्पॉन्जी नहीं बनेगा जितना आप सोच रहे हैं। और अब मैं इसे डाल रही हूँ केक टिन में। तो सारा बैटर नहीं डालूंगी क्योंकि आज मैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनाऊंगी इसे। मैंने आधा बैटर डाल दिया है और इसको ना मीडियम टू स्लो फ्लेम पर हम सिर्फ और सिर्फ 8 से 7 मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि ये अच्छे से स्पॉन्जी हो जाए। तो देख सकते हो ये पूरा पक चुका है और हल्का अगर कच्चा भी रहेगा तब भी कोई परेशानी नहीं है क्योंकि हम इसे दोबारा स्टीम करेंगे। तो मैंने अभी जो फीलिंग बनाई थी ना आलू की, वो इसके अंदर रख दी है। आप यहाँ पर कोई भी अपनी मनपसंद फीलिंग रख सकते हैं। अगर आप आलू नहीं खाना चाहते हैं ना तो आप यहाँ पर पनीर या फिर कोई भी जो आपको पसंद है फीलिंग वो आप यहाँ पर रख सकते हो। लेकिन आलू की फीलिंग ना इस तरह के नाश्ते में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और आलू के साथ साथ ही इसमें आप वेजिटेबल भी डाल सकते हो बारीक चॉप करके। या फिर कई बार क्या होता है रात की जैसे सब्ज़ी वगैरह बच जाती है ना सूखी, तो मैं उसको भी भर के इस तरह से नाश्ता बना देती हूँ, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब मैं इसके ऊपर से ना थोड़ा सा बिल्कुल एक चुटकी के बराबर कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी हूँ और साथ ही साथ थोड़ी सी हरे धनिए की पत्ती डाल दी है। अब हम इसे फाइनल स्टीम करेंगे लगभग लगभग 10 मिनट के लिए, क्योंकि जो ऊपर वाली बैटर है ना उसको स्टीम होने में थोड़ा टाइम लगेगा। और ये देखिए दोस्तों जो नमक डाली थी ना मैंने, उसमें हल्का सा हल्दी का कलर था, जिसकी वजह से आपको ये येलो दिख रहा होगा और सच में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। तो मैंने इसको चेक कर लिया है सब तरफ से कि नाश्ता पका है या नहीं पका है। और अभी ना इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने में लगभग इसे 20-25 मिनट लगते हैं। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रखकर भी ठंडा कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी इसे ठंडा नहीं किया था, गरम-गरम ही निकाल दिया था, जिसकी वजह से ना ये थोड़ा सा देख सकते हैं कॉर्नर से इस तरह से टूट गया था। और अभी ये इतना गर्म हो रहा था और रीज़न ये था कि दोनों को बहुत जल्दी हो रही थी ये नाश्ता खाने की, क्योंकि टाइम लगभग 11 बज रहे थे और अभी तक हमारा सुबह का नाश्ता भी नहीं हुआ था, क्योंकि घर में पुताई का काम चल रहा था ना, जिसकी वजह से नाश्ता वगैरह मैं बना नहीं पा रही थी। लेकिन अचानक से हस्बैंड बोलने लगे कि वही वाला नाश्ता बना दो सूजी का, मेरा दोस्त आ रहा है खाने के लिए। तो फिर मुझे ये जल्दी जल्दी झटपट में बनाना पड़ा। और आप देख सकते हो नाश्ता बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और फ्लफ़ी बना है अंदर से। आप ना इसे थोड़ा सा राई का भी तड़का लगा सकते हो, इससे नाश्ता काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है। लेकिन मैं मानती हूँ कि इसको ऐसे ही खाएंगे ना तो और स्वादिष्ट लगेगा गरम गरम। जैसे कई बार ठंडा हो जाता है ना तो आप इसे दोबारा गर्म करके भी खा सकते हो तवे पर। और चटनी का जो कलर है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा आया है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर केचप भी रख दिया है, क्योंकि ये नाश्ता ना केचप के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है और चटनी के साथ तो इसे खाकर मज़ा ही आ जाता है। तो चलिए अभी मैंने दोनों को दे दिया था और बहुत ही ज़्यादा पसंद आया इन्हें नाश्ता। तो लेकिन टीवी चल रहा था ना तो वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो रहा था, जिसकी वजह से मैं यहाँ पर उनकी रियल वॉइस आपको सुना नहीं पा रही थी। उसके बाद देखिए मैंने भी खा लिया था और आज हमारा नाश्ता ना दोपहर में हो रहा था, मतलब लंच टाइम में हम लोग नाश्ता कर रहे थे। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और पेज को FOLLOW करना बिल्कुल मत भूला कीजिए। मैं मिलूंगी और आप सभी से इसी तरह की मज़ेदार रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.